अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक दोस्तों। दोस्तों freelancing विद fiverr के आज के इस कोर्स में मैं आपका वेलकम करता हूं। और ये एक पूरा कम्प्लीटली ये कोर्स जो डिज़ाइन किया हुआ है ये न्यूबीज़ के लिए डिज़ाइन किया हुआ है, जो लोग नए हैं, जो freelancing वर्क करना चाहते हैं ऑनलाइन और पैसा कमाना चाहते हैं, उन लोगों के लिए ये सीरीज़ है। और इसमें मैं आपको पूरा कम्प्लीटली fiverr के बारे में बताऊंगा। fiverr एक ऐसी वेबसाइट है जहाँ पे आप ऑनलाइन काम सर्च कर सकते हो। जो भी फील्ड में आप एक्सपर्ट हो, चाहे आप ग्राफिक डिज़ाइनर हो, चाहे आप एसईओ एक्सपर्ट हो, वेबसाइट डेवलपर हो, या आपकी कोई भी स्किल हो, आप आपकी जो भी स्किल है या आपकी जो भी सर्विस है आप ऑनलाइन सेल कर सकते हो। तो वैसे तो बहुत सारी वेबसाइट्स हैं ऑनलाइन, जैसे कि एक ह्यूज मार्केट प्लेस है अपवर्क डॉट कॉम, उसके बाद में है गुरु डॉट कॉम, उसके बाद में है people per hour dot com, freelancer dot com. ये बड़े बड़े मार्केट प्लेसेस है। लेकिन अगर आप शुरुआत करने जा रहे हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा आप fiverr से शुरुआत कीजिएगा, कि नए लोगों के लिए स्टार्ट करने के लिए fiverr एक बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है। तो इस पूरे कोर्स में हम देखेंगे fiverr के ये इंट्रोडक्टरी लेक्चर है। इसके बाद में हम देखेंगे कि fiverr पे आप आपका सेलर अकाउंट कैसे बनाते कैसे बना सकते हो और आपकी सर्विसेज आप कैसे सेल कर सकते हो और कैसे आप आ, उन, उन्हें मार्केट कर सकते हो, कैसे मैनेज कर सकते हो, कैसे कस्टमर से डील करते हैं। अगर आपकी जो अर्निंग्स आती है वो आप आपके बैंक अकाउंट तक, मतलब वो पैसा आप कैसे लेके आओगे, ये सारे ऑप्शंस आप यहाँ पर इस पूरे कोर्स में देखोगे। तो थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पे बता दूँ fiverr में कैसे काम चलता है। यहाँ पे जब आने के बाद में फॉर एग्जांपल आप एम्प्लॉयर हो, आप किसी को हायर करना चाहते हो, तो यहाँ पर वो आएगा और इस तरह से कोई सर्विस यहाँ पे टाइप करेगा जो उसे चाहिए और सर्च करेगा। सर्च करने के बाद में जो जो सर्विस प्रोवाइडर fiverr के ऊपर बिजनेस कर रहे हैं, जो अपना अपने सर्विस से सेल कर रहे हैं, वो उन सब के यहाँ पे गिग्स दिखना शुरू हो जाते हैं। गिग एक्चुअली यहाँ पर हर सेलर जो सर्विस प्रोवाइड कर रहा है तो वो अपने गिग के थ्रू प्रोवाइड करता है। तो सब यहाँ पे अपने अपने गिग्स बनाते हैं। फॉर एग्जांपल आप न्यू सेलर जब आप स्टार्ट आउट करोगे fiverr के ऊपर तो आप हो गए न्यू सेलर।
तो आप न्यू सेलर यहाँ पे सात गिग्स बना सकता है, ठीक है। जैसे जैसे आप ग्रो करोगे वैसे वैसे आपकी लिमिटेशंस बढ़ती जाएगी। ओके, तो ये देखिए, ये टॉप रेटेड सेलर है, ये लेवल टू सेलर है। ये सारे लेवल्स के बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। इसी तरह से देखिए यहाँ पे अलग अलग सर्विसेज है, जैसे कि लोगो डिज़ाइन है, बिजनेस कार्ड स्टेशनरी है, इलस्ट्रेशन है। हमारे बहुत सारे दोस्त जो फोटोशॉप कोरल ड्रॉ जानते हैं उनके लिए यहाँ पे वर्क, बैनर डिज़ाइंस है, इंफोग्राफिक्स है, ठीक है, बहुत सारे आइटम्स हैं यहाँ पे, बहुत सारी अलग अलग सर्विसेज है। ये डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड सर्विस है, जैसे कि social media marketing, SEO, content marketing, video marketing, email marketing, ये सारे डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड सर्विसेज है। उसके बाद में राइटिंग से रिलेटेड सर्विसेज है, जैसे कि अगर कोई राइटर है तो वो राइटिंग वर्क कर सकते हैं, ब्लॉग पोस्ट लिख सकते हैं, बुक लिख सकते हैं, ट्रांसलेशन सर्विसेज, ट्रांसक्रिप्शन सर्विसेज, ठीक है, legal writing, business copy writing. उसके बाद में वीडियो एनिमेशन, जैसे कि एडवर्टाइजमेंट बनाना है, वो काम यहाँ पे होते हैं। उसके बाद में ऑडियो से रिलेटेड वर्क, जिंगल्स बनाना है, वॉइस ओवर करना है वीडियो के। उसके बाद में जो डेवलपर्स है उनके लिए ये सेक्शन। उसके बाद में बिजनेस से रिलेटेड वर्चुअल असिस्टेंट अगर किसी को चाहिए, ऑनलाइन कुछ डेटा एंट्री वर्क करना है, वो यहाँ से फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। तो Introduction में फ़िलहाल इतना ही। आगे हम देखते हैं कैसे fiverr में हम एक सेलर अकाउंट बना सकते हैं और कैसे हम fiverr के थ्रू स्टार्ट कर सकते हैं। Thank you friends.